तो चंद्रमा की महादशा के बारे में हम बात कर रहे थे, सिंह लगन का अगर आपका चार्ट हो तो, और अब तक हम छठे भाव की महादशा तक बात कर चुके हैं। अब देखेंगे सातवें भाव में अगर किसी का चंद्रमा स्थित है कुंभ राशि में, तब अगर आपको चंद्रमा की महादशा आ जाए तो दशा के परिणाम कैसे रहेंगे आप लोगों के लिए। चंद्रमा आपके चार्ट में बारहवें भाव के स्वामी हैं और सातवें भाव में ये कुंभ राशि में स्थित रहेंगे। कुंभ राशि में चंद्रमा के स्थित होते हुए इनकी महादशा के दौरान आप खुद के लिए उतना ज़्यादा अच्छा काम नहीं कर सकेंगे, लेकिन दूसरों को जरूर ही हेल्प करेंगे। यहाँ चंद्रमा आपको किसी भी सामाजिक कल्याण या सोशल वर्क से जोड़ सकता है, जिससे आप दूसरों के प्रति बहुत ही ज़्यादा डेडिकेशन दिखाएंगे और दूसरों की हमेशा ही हेल्प करेंगे। चंद्रमा बारहवें भाव के स्वामी हैं, इसलिए थोड़ा सा मैरिड लाइफ में उतार चढ़ाव आ सकता है। अगर आपका कोई भी बिजनेस है तो बिजनेस में भी काफ़ी उतार चढ़ाव आ सकता है। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट एक साथ ना करें इस दशा के दौरान। इसके साथ साथ ऐसा चंद्रमा आपको काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के इंटरेस्ट देगा। यहाँ बारहवें भाव का स्वामित्व चंद्रमा का होने की वजह से वो आपको इमेजिनेशन और बहुत सारी क्रिएटिव स्किल्स भी प्रोवाइड करेगा। लेकिन यहाँ आपको शनि को भी देखना काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्या शनि का संबंध वास्तव में चंद्रमा से है या नहीं है, ये भी आपको चेक कर लेना है। यहाँ चंद्रमा के स्थित होते हुए मुख्य रूप से आपको सामाजिक रूप से ज़्यादा मान सम्मान और प्रतिष्ठा मिलने की संभावना रहेगी। अगर चंद्रमा पर किसी भी अन्य ग्रह का प्रभाव नहीं है तो दूसरे लोग आपकी काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ करेंगे। आप एक अच्छे हेल्पिंग पर्सन हैं या फिर आपका नेचर बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आप एक बहुत ही साधारण या सरल तरीके, सरल व्यवहार वाले इंसान होंगे तब। लेकिन किसी भी अन्य ग्रह का जो प्रभाव है चंद्रमा पर, चाहे वो युति के द्वारा है चाहे वो दृष्टि संबंध के द्वारा है, वो चंद्रमा के रिजल्ट को काफ़ी बदल देगा। यहाँ चंद्रमा बारहवें घर के स्वामी होने की वजह से ऐसा चंद्रमा आपको फॉरेन टूर दे सकता है, इवन फॉरेन में सेटलमेंट दे सकता है। इस दशा के दौरान आपकी कोई भी ऐसी मैरिज जिसमें आपका फॉरेन से कोई ना कोई कनेक्शन बनेगा, भले ही तो आपका जो पार्टनर है वो फॉरेन में रहता होगा या आप मैरिज होने के तुरंत बाद विदेश जाएंगे, ऐसा हो सकता है। चंद्रमा बारहवें भाव के स्वामी हैं तो शुरुआत में अगर आप बिजनेस करते तो आपको उतना ज़्यादा यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग चंद्रमा प्रोवाइड नहीं करते। चंद्रमा के साथ अगर Ketu का संबंध है, Rahu का संबंध है या शनि का संबंध है तो लाइफ को लेके बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी आपके अंदर नहीं रहेगी और एक बहुत ही अनसर्टेनिटी सी रहेगी आपको। ये दशा काफ़ी सारे अलग अलग काम आपसे करवाएगी, बहुत सारे अलग अलग आपको इंटरेस्ट देगी, जिससे आपको थोड़ा सा अपने आप को फोकस्ड बनाना कठिन हो जाएगा और यही फोकस आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित करेगा। इस दशा के दौरान मुख्य रूप से आप जो भी काम करने जा रहे हैं या जिस भी प्रकार के फील्ड में आप काम कर रहे हैं, वहाँ मेंटली आप अपने आप को कैसे स्टेबल रख सकेंगे, कितना ज़्यादा फोकस कर सकेंगे अपने काम पे। ऐसा चंद्रमा आपको बिजनेस के मामले में बहुत बेहतर रिजल्ट देगा। लेकिन चंद्रमा एक बहुत ही साधारण स्वभाव को दिखाते हैं, बहुत ही एक कोमल स्वभाव को दिखाते हैं। इस वजह से बिजनेस में आपको उतनी सक्सेस मिलेगी नहीं, क्योंकि आप खुद के प्रॉफिट के लिए यहाँ काम नहीं करेंगे।
आप दूसरों का भला चाहने के लिए या दूसरों को खुश देखने के लिए ज़्यादातर काम करेंगे, तो यहाँ बिजनेस में उतनी अच्छे से सक्सेस आपके लिए आएगी नहीं। अब चंद्रमा पर अगर किसी भी, जैसे सूर्य जैसे ग्रह का प्रभाव है, मंगल जैसे ग्रह का प्रभाव है, तो चंद्रमा यहाँ काफ़ी ज़्यादा आपको आक्रामक बना सकता है और आपकी मैरिड लाइफ पर भी काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट डाल सकता है। इसी हिसाब से आपका व्यवहार और आपके इमोशंस भी चेंज होंगे। चंद्रमा के इस दशा के दौरान 10 वर्ष के दौरान चंद्रमा आपकी लाइफ में काफ़ी सारे उतार चढ़ाव लाएगा। आपको आपके पार्टनर पे बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है, आपको खुद की हेल्थ और आपके पार्टनर की हेल्थ के लिए भी काफ़ी खर्चा करना पड़ सकता है। अगर आप बारहवें भाव से रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं या कोई भी क्रिएटिव वर्क कर रहे हैं तो चंद्रमा आपको यहाँ काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। चंद्रमा मुख्य रूप से आपको हमेशा ही एक्टिव रखेगा, चाहे आप अपने फिजिकल रूप से एक्टिव रहें, चाहे आप अपने माइंड से बहुत ज़्यादा एक्टिव रहें, कोई ना कोई ऐसा काम आपको चंद्रमा हमेशा प्रोवाइड करेंगे जहाँ पर आपका जो मन है उस काम में लगा रहेगा और आप हमेशा कुछ ना कुछ नया खोजते रहेंगे। चंद्रमा अब क्योंकि बारहवें भाव के स्वामी हैं तो इस वजह से आपके लिए ध्यान साधना, मेडिटेशन वगैरह करना काफ़ी आसान रहेगा और आपको ये सब करने से काफ़ी बेहतर रिजल्ट भी मिलेंगे। यहाँ बृहस्पति का या बुध का संबंध है या Rahu Ketu का चंद्रमा से संबंध है तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा अध्यात्म की तरफ लेकर जा सकता है। यहाँ पे आपको खुद को लेकर भी उतना ही ज़्यादा कॉन्शियस रहना पड़ेगा। चंद्रमा की महादशा में जो ग्रह इनके साथ अगर युति कर रहा है कोई भी ग्रह, उसका प्रभाव सर्वाधिक पड़ेगा और जो इनके साथ सिर्फ दृष्टि संबंध बना रहे हैं उनका प्रभाव कम पड़ेगा। तो ये भी आपको यहाँ समझना है। इसके साथ साथ क्या चंद्रमा सूर्य से अस्त तो नहीं है? अगर सूर्य से चंद्रमा अस्त है और अगर तब आपको महादशा आती है तो आपके मोस्टली जो निर्णय आप लेंगे वो काफ़ी कठोरता लिए हुए होंगे और आप अपने निर्णयों को ज़्यादा बदलेंगे नहीं। देखिए यहाँ एक जो चंद्रमा की जो स्थिति है ये आपको काफ़ी ज़्यादा ड्रीम्स दिखा सकती है, क्योंकि बारहवां भाव ड्रीम का है और अगर सातवें भाव में चंद्रमा आ रहे हैं तो वो आपके लगन पर दृष्टि डाल रहे हैं। इसलिए ऐसा चंद्रमा आपको प्रैक्टिकल बनाने के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा एक ड्रीमी लाइफ की तरफ लेकर जा सकता है। चंद्रमा की महादशा में अब बेसिकली आपके ऊपर ये भी प्रभाव रहेगा कि आप कितना ज़्यादा अपने इमोशंस को प्रयोग करते हैं किसी भी काम को करने के लिए। मोस्टली आप यहाँ पर इमोशनल तो होंगे, लेकिन अगर शनि आपका पावरफुल है या शनि का संबंध अगर चंद्रमा से है तो ऐसा शनि आपको काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी लाएगा। आपको सोचना समझना या किसी भी काम को काफ़ी फास्टली करना कभी-कभी कठिन होगा। इसलिए आप अपना कोई भी काम करते हुए ज़्यादा समय ले लेंगे सामान्य समय की तुलना में, तो थोड़ा सा आपके लिए हर काम करना ही डिफ़िकल्ट हो जाएगा और थोड़ा सा आपको आगे बढ़ना भी कभी-कभी काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होगा। ऐसे में आप ये भी फील करेंगे कि आपकी लाइफ थोड़ी रुक सी गई है या फिर आपको उतना ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं मिल पा रही। चंद्रमा का यहाँ अब आप ये देखिए कि क्या मंगल से, सूर्य से या Rahu Ketu से संबंध है या शनि से संबंध है, जैसा भी ग्रह चंद्रमा पर प्रभाव डाल रहे है या जिस प्रकार का भी ग्रह चंद्रमा के साथ युति करके बैठा है, चंद्रमा अपना रिजल्ट उसी के अनुरूप चेंज कर लेते हैं।
दूसरा इसमें सबसे बड़ा जो रोल आ जाता है वो आपकी एज का भी रहता है कि जैसे आपको छोटी एज में ये दशा आ रही है या बहुत ही लेट एज में ये दशा आ रही है। मान लेते हैं किसी भी जातक को ये महादशा जो है चंद्रमा की 10 वर्ष की ये महादशा लगभग 15 साल की आयु तक अगर आती है तो ये महादशा आपको बहुत ही ज़्यादा इमोशनल बनाएगी, दूसरों के प्रति काफ़ी डेडिकेटेड बनाएगी, आपके माता पिता को या आपके जो रिलेटिव्स हैं उनको आपकी काफ़ी ज़्यादा केयर करनी पड़ सकती है। चंद्रमा की दशा के दौरान मुख्य रूप से आपका व्यवहार काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपकी वाणी काफ़ी अच्छी रहेगी, आपको ऐसे कार्यों में ज़्यादा सफलता मिलेगी जहाँ पर आप कुछ ना कुछ क्रिएटिव करने जा रहे हैं या ज़्यादातर आप इमेजिनेशन का सहारा लेके कुछ भी कर रहे हैं। चंद्रमा की महादशा बहुत छोटी एज में आ जाती है तो आपकी जो साइकोलॉजी है या जो आपका मन है वो उसी के हिसाब से बनता है और आपकी ये मेंटलिटी फिर कभी भी चेंज नहीं हो सकती। तो एक बहुत ही लॉन्ग टर्म का इफेक्ट भी यहाँ चंद्रमा डालते हैं। लेकिन यहाँ अगर शनि का संबंध है, मंगल का संबंध है चंद्रमा से या फिर Ketu का संबंध है तो ये जो इफेक्ट है वो पेनफुल होगा काफ़ी ज़्यादा आपके लिए और कभी-कभी आप बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन में या एंग्जाइटी में जा सकते हैं छोटी आयु में भी। इसके साथ साथ आपको अपने आप को कंसंट्रेट करना आसान नहीं होगा जब भी आप स्टडी वगैरह कर रहे हो तो। फिर मान लीजिए ऐसे दशा किसी को 25 की एज से लेके 35 की एज तक अगर आती है तो ये दशा आपके करियर के लिए, आपके फॉरेन सेटलमेंट के लिए, फॉरेन टूर के लिए या किसी दूसरे स्टेट के टूर के लिए बहुत अहम हो जाती है। अब आप कितना ज़्यादा स्टेबिलिटी देखना चाहते हैं अपने करियर को लेकर, उतना ही ज़्यादा यहाँ चंद्रमा प्रभाव डालेंगे और चंद्रमा जितने ज़्यादा स्ट्रांग होंगे उतना ही ज़्यादा आपको सॉलिड बनाएंगे, आपके निर्णयों को भी सॉलिड बनाएंगे। तो चंद्रमा की महादशा में ऐसा नहीं है कि आप किसी भी चीज़ से डरेंगे या घबराएंगे, बल्कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ प्रैक्टिकल होना पड़ेगा, आपके इमोशनल होने से यहाँ काम नहीं चलने वाला है। तो आप मिड एज में जितना ज़्यादा खुद को प्रैक्टिकल रूप में देख सकेंगे उतना बेहतर है ये महादशा आपको मिड एज में। फिर मान लेते हैं किसी जातक को लगभग ये दशा जो है 50 की एज या 55 की एज में अगर आती है तो ये समय आप अपने जीवन साथी के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ या अपने फैमिली के साथ ज़्यादातर स्पेंड करना चाहेंगे और ऐसे में आप काफ़ी ज़्यादा टूर ट्रेवल भी करेंगे और आप इवन विदेश यात्रा भी कर सकते हैं। लेकिन आपका ध्यान मेडिटेशन की तरफ या जो भी स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ हैं उनकी तरफ थोड़ा ज़्यादा रहेगा और आप भौतिक चीज़ों पर थोड़ा कम बल देंगे। चंद्रमा बारहवें भाव के स्वामी है तो ऐसा चंद्रमा अपनी महादशा में आपको कोई ना कोई समस्या लगाए ही रखेगा, जैसे कि पैसे खर्च होते जा रहे हैं या आप पैसे के मामले में किसी को हेल्प करते जा रहे हैं कंटिन्यू, या कोई भी इस प्रकार का अन्य दिक्कत भी आपको आ सकता है। दूसरा, यहाँ पे चंद्रमा की दशा में मोस्टली ये चांसेस है कि आप जो भी डिसीजन लेंगे उसमें आपके इमोशंस आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा हावी रहेंगे। तो आप कोशिश करिएगा कि आप प्रैक्टिकल भी रहें और इमोशनल भी रहें, दोनों का एक अच्छा बैलेंस क्रिएट करके चलें तो इस दशा में आप काफ़ी कुछ प्राप्त कर सकते हैं। इस दशा के दौरान अगर आप विदेश में सेटल होते हैं, विदेश में कोई भी बिजनेस करते हैं या किसी भी प्रकार का कोई भी प्रोफेशन अपने लिए चुनते हैं तो ज़्यादातर आपके लिए चंद्रमा फेवरेबल रहेंगे अपनी महादशा के दौरान।